हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि बहुत अच्छे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। गाइस, कल है फुल मून, तो इसको बोलते हैं वुल्फ मून, यानी कि बहुत ही विजडम, बहुत ही इंट्यूटिव जो लोग होते हैं उनकी इंट्यूशन और भी पावरफुल होने वाली है। साइकिक एबिलिटीज़ उनकी एनहेंस होंगी और आपकी लाइफ में जो भी आप माइंडसेट के साथ चलोगे, जो भी आप करना चाहते हो, जो भी आपके गोल्स हैं, जो भी आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना चाहते हो आइडियाज़ को अपने फ्यूचर गोल्स के लिए, तो वो चीज़ आपकी शुरुआत शुरू करने के लिए कल का दिन बहुत अच्छा है। अगर आप कोई भी शुभ काम करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, कुछ भी शुरू करना चाहते हैं, तो कल के दिन आप कर सकते हो, ठीक है। तो आपके फ्यूचर गोल्स के लिए बहुत अच्छा है। इसको ग्राउंडेड कीजिए अपनी लाइफ में, ग्राउंडिंग कीजिए, तो ये ग्राउंडेड हो जाए, ग्राउंडिंग हो जाएगी आपके काम का, काम के लिए, ओके। तो ये चीज़ है। और कल का जो ये फुल मून है बहुत ही पावरफुल फुल मून है। आपको जब भी मेडिटेशन में बैठो तो फुल मून, फुल मून के, सॉरी वुल्फ मून का जो भी आप इंटेंशन दोगे वो चीज़ आपकी पूरी तो होगी बिल्कुल, अगर आपने ठान लिया। आप इंटेंशन ही आपको बहुत पॉजिटिव फॉर्म में देनी है, पॉजिटिव वे में देनी है, ठीक है। तो जो भी काम आपके नहीं हो रहे थे, अगर आप ये इंटेंशन रख के कल का दिन अफर्मेशंस देते हैं या आप कोई भी रिचुअल करते हैं, आप ट्विन फ्लेम्स हैं या आप so higher level of soulmate connection में हैं, तो गोल्डन हार्ट मेडिटेशन जो होता है, अगर आपको लेना है तो मुझे व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हैं, वो आप कर सकते हो। कल का बहुत ही पावरफुल दिन है और उससे आपको बहुत हेल्प होगी, ठीक है। ये गोल्डन हार्ट मेडिटेशन ये मैंने अपनी एनर्जी डालकर बनाया है, अपनी एनर्जी से, एंजल्स की हेल्प से, ठीक है, अपने स्पिरिट गाइड्स की हेल्प से, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा और आपकी जर्नी जल्दी कंप्लीट होगी। आप मेरे से ले सकते हैं, ओके। तो आपकी पर्सन की मैं एनर्जी निकाल रही हूँ guys. Okay mother universe, the high priestess, आपके पर्सन की क्या एनर्जी है? The emperor, wow, and queen of wands, क्या एनर्जी आती है देखते हैं। The devil, एक सेकंड, और क्या है mother, divine mother please help me. Archangel Michael, जो मेरे व्यूवर्स हैं उनकी पर्सन की एनर्जी क्या है? थ्री ऑफ कप्स, ओके, दो कार्ड आए हैं, ओके।
Three of cups and five of pentacle okay hmm तो थर्ड पार्टी है आपके पर्सन के बीच और वो काफ़ी परेशान है। थर्ड पार्टी जा रही है गाइज इस फुल मून पर देखना आप। Okay bottom of the deck पता क्या है? King of cups and six of wand. तो सिक्स ऑफ वैंड यानी विक्ट्री की तरफ इशारा करता है, शादी के लिए इशारा करता है। सिक्स ऑफ वैंड यानी कि आपकी आपको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। आपके पर्सन चाहते हैं सक्सेस पाना इसमें, ठीक है। स्टैंड योर ग्राउंड, बिल्कुल अपने लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं वो। थर्ड पार्टी से बिल्कुल भिड़े हुए हैं और अब बिल्कुल भी वो जो भी आ, उनके ऊपर कमांड करने की कोशिश करती थी, बहुत ही कमांडेबल थी, बहुत कमांड करके रखने रखना चाहती थी, पूरी तरह से उनको कंट्रोल करने की कोशिश करना चाहती थी। और आपके पर्सन जो हैं अब उस चीज़ से निकल रहे हैं बाहर। आपके साथ एक स्टेबिलिटी चाहते हैं लाइफ में, एक शादी यानी एक फैमिली यानी इलेवन इलेवन आपको दिखता होगा बहुत ज़्यादा। एक नई शुरुआत इस वुल्फ मून से आपकी होगी ही होगी, मैं बता रही हूँ फिर भी। लेकिन आपको इंटेंशन ही आपकी बहुत पॉजिटिव होनी चाहिए। जो भी इंटेंशन के साथ आप अफर्मेशन देते हैं वो अफर्मेशन आपकी बहुत पॉजिटिव होनी चाहिए। एंड फिर let go करना ज़रूरी होता है। आप उसको हर टाइम याद करोगे तो अपने पर्सन को आप टेलीपैथिकली, यहाँ पर हाई प्रिस्टेस आया, टेलीपैथिकली आप उनको वो एनर्जी सेंड करोगे, वो एनर्जी सेंड करनी ही नहीं है आपको, क्योंकि वो उनकी इंट्यूशन बहुत पावरफुल हो रही है, पावरफुल होती है, लेकिन कहीं ना कहीं आपसे जो टेलीपैथी होती है वो बहुत पावरफुल हो रही है, ठीक है। तो आपको चेजिंग वाली एनर्जी देनी नहीं है, let go करना है अफर्मेशन दे के, एंड थैंक यू बोलना है यूनिवर्स को, मदर यूनिवर्स को, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड बिल्कुल आपके लिए बहुत अच्छा सोच रहे हैं, क्योंकि आप अपनी अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ रहे हो, आप हर तरह से कैपेबल हो अपनी लाइफ को आगे बढ़ने के लिए। आप में वो सारी क्वालिटीज़ हैं, आपके पर्सन को पता है, क्योंकि आपको देखकर वो काफ़ी प्राउड फील करते हैं कि आप उनके पर्सन हो, आप उनसे प्यार करते हो या आप वो उन आपसे प्यार करते हैं। द एम्परर यहाँ पर कहाँ, अगर इस फुल मून पर हार्ट चक्रा ओपन होता है गाइज, उनके अंदर की जो ईगो यहाँ पर मेरे को दिख रही है, एक तो यूनिवर्स से वो कनेक्टेड है, जो भी उनके अंदर की ईगो है वो कहीं ना कहीं मेल्ट होगी, यानी कि वो ईगो बिल्कुल अब उनके अंदर नहीं रह गई है, क्योंकि ईगो कहाँ होती है? दिमाग में। दिमाग जो सोचता है वो कि मैं क्यों करूं, मैं, मन, ये दिमाग, ये जो जुड़े होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, लेकिन अब क्या है, वो अपनी दिल से जुड़े हैं, अपने हार्ट चक्रा उनका ओपन हो रहा है, अपने हार्ट से अनकंडीशनली वो आगे आपकी तरफ को बढ़ रहे हैं, क्योंकि आप अपने ऊपर काम कर रहे हैं। ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, हाँ, आप बिल्कुल सोलमेट कनेक्शन में हैं। द डेविल यहाँ पर डेविल की जो एनर्जी है, जो आपके पर्सन है, वो कहीं ना कहीं इस थर्ड पार्टी से जुड़े हुए हैं और थर्ड पार्टी आपके पर्सन को पुश कर रही है एक तरह से। उनकी लाइफ में कुछ ना कुछ रायता फैला हुआ है। उस रायता फैल, जो फैला हुआ ना, वो बहुत बुरा फैला दिया है उस थर्ड पार्टी ने, ठीक है। पर्सन आपके बहुत परेशान है, कहीं ना कहीं वो आम, आपके पर्सन को छोड़कर जाना चाहती है, चाहता है, या कुछ एनर्जेटिकली अगर हस्बैंड वाइफ है तो वो वैसे कट हो चुके हैं, ठीक है। आपकी जो थर्ड पार्टी है, ये जो भी है, ये काफ़ी मटर गश्ती वाली है, काफ़ी अप, अपना ही सोचती है, सिर्फ अपना भला चाहती है, अपना ही सोचती है, अपनी खुशी के लिए जीती है। तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं आपके बीच और उनके बीच में कंपैरिजन कर रहे हैं कि मेरी जो ये जो वाइफ है या जो मेरी गर्लफ्रेंड है, ये तो बिल्कुल उससे बिल्कुल मतलब कि छत्तीस का आंकड़ा उनके बीच में लग रहा है कि बिल्कुल अलग है यार, वो तो मेरे को मैं मतलब कि आपके लिए बहुत अच्छी फीलिंग्स उनके अंदर है, एक एनर्जी बहुत ब्यूटीफुल, एक लविंग एनर्जी उनके अंदर है आपके लिए। तभी आपके लिए वो खुश हो रहे हैं कि अगर वो मेरा पर्सन इस टाइम पे मैं मेरे पास होता तो यानी कि मैं शादी उसी से करता, या नहीं हुई है या मैरिड हैं तो आपको वो बहुत प्यार करना चाहते हैं कि वो सोच रहे हैं कि अगर काश इससे मेरी शादी हुई होती तो मेरी लाइफ ही कुछ और होती। ये चीज़ यहाँ पर एनर्जी आ रही है। आपके पर्सन काफ़ी यहाँ पर परेशान लग रहे हैं, हेल्थ भी थोड़ी उनकी थोड़ी सी डाउन लग रही है मुझे, काफ़ी आराम करना चाहते हैं, उनको आराम की ज़रूरत है क्योंकि वो काफ़ी थक गए हैं। देखो डेथ का कार्ड आ गया है, बहुत नेगेटिव फेज से वो बाहर निकल कर आ रहे हैं गाइस, बहुत थक चुके हैं, माइंड से, बॉडी से, सोल से काफ़ी थक चुके हैं, उनको बहुत आराम की ज़रूरत है। इसलिए आपसे, हालांकि वो आपसे बताना चाहते हैं सब कुछ, पर अभी आपसे कुछ छुपा रहे हैं। इस न्यू मून, फुल मून से न्यू मून के बीच में जो एनर्जीज आएंगी उसमें कहीं ना कहीं आपके पर्सन में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, मिलेंगे, ठीक है। तो the emperor की एनर्जी में है आपके पर्सन यहाँ पर। एम्परर की एनर्जी क्या होती है कि काफ़ी आपके पर्सन मैच्योर हैं, आपकी एज गैप काफ़ी हो सकता है, हो सकता है सात आठ साल, दस साल, चार साल, पाँच साल आपके पर्सन आपसे बड़े हैं। ये थर्टी फाइव टू फिफ्टी के बीच हो सकता है, थर्टी फाइव टू सिक्सटी के बीच हो सकता है। ये एज गैप है आपका। आप अट्ठाईस के हो सकते हैं या आप फोर्टी के हैं तो आपके पर्सन फिफ्टी के हो सकते हैं, या फोर्टी नाइन के, फोर्टी एट या फिफ्टी सेवन, इस तरह की यहाँ पर मेरे को एनर्जी आ रही है। तो आपके पर्सन जो है the devil, बिल्कुल ही वो कुछ एनर्जीज हैं इस फुल मून पर आपके पर्सन पर स्पेल भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर एनर्जी है, मैं देखती हूँ। ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि the lovers, oh my God, कुछ नेगेटिव एनर्जीज हैं क्योंकि थर्ड पार्टी का आया है, तो अपने पर्सन को आप प्रोटेक्शन दीजिए गाइज। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन दीजिए। आप कवच पढ़ सकते हैं अपने partner के लिए, पर्सन के लिए, माँ का हनुमान कवच पढ़ सकते हैं, देवी माँ का पढ़ सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे प्रे कर सकते हैं ईश्वर से। Okay, hmm, six of wand, the moon. तो यहाँ पर इस फुल मून पर यहाँ पर क्या है कि कुछ ना कुछ सरफेस तो होंगे उनके, जो भी सबकॉन्शियस माइंड में जो भी डर है वो रिलीज़ हो रहे हैं यहाँ पर, कहीं ना कहीं वो आपसे छुपा रहे हैं, बट उनके जो डर है कहीं ना कहीं सरफेस होंगे। The star बिल्कुल सरफेस होंगे तो वो रिलीज़ होंगे क्योंकि उनकी हीलिंग चल रही है और कुछ ना कुछ विश उनकी है आपके लिए, ठीक है। नाइन ऑफ कप्स बिल्कुल विश है ना, देखो the star and इसकी, इसके यहाँ पर है ten of cups, sorry ten of cups का मतलब है कि आपके साथ वो आना चाहते हैं, आप उनकी विश हैं और बल बट the moon इसलिए है कि थर्ड पार्टी का कहीं ना कहीं यहाँ पर चक्कर है उनका, तो इसलिए थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं क्योंकि वो डर कहीं ना कहीं उनके माइंड को यहाँ पर मैनिपुलेट करता है, वो डर उनके ऊपर हावी हो जाता है। इस फुल मून और न्यू मून पर आपकी तरफ आना चाहता है। हार्ट चक्र बिल्कुल ओपन है लेकिन आपकी तरफ आ नहीं पा रहे हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी यहाँ पर मौजूद है। कोई ना कोई थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकती है, उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, उनके जो भी रिश्तेदार हो सकते हैं, उनकी डर की वजह से आपकी तरफ नहीं आ पा रहे हैं। बट इसमें विक्ट्री मिलेगी आपको, उनका डर भी यहाँ से गायब होगा क्योंकि आपके पास आपका जो पर्सन है आपके लिए यहाँ पर अपने लिए यहाँ पर क्या कहते हैं खड़े होंगे, स्टैंड, स्टैंड लेंगे अपना, आपके लिए और अपने लिए भी, ठीक है। डेविल यानी कि जो भी नेगेटिविटी है उसके खिलाफ वो खड़े हुए होते दिख रहे हैं मुझे। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड की भी एनर्जी है। एट ऑफ वॉन्ड यानी कि जो चीज़ें हो रही है ना, जैसे आप ग्रो कर रहे हो, आपके पर्सन की भी चीज़ें बहुत स्पीड अप हो रही है, यानी कि जर्नी यानी कि असेंड जो हो रही है वो जो उनकी सोल, जो सोल का जो एलिवेशन हो रहा है, एलिवेट हो रही है, वो बहुत स्पीड अप हो रही है जर्नी, यानी कि आ, उनकी जो भी प्योरिफिकेशन है इस जर्नी में और जो भी उनकी क्लिनजिंग हो रही है, कुछ भी जो भी जर्नी में हो, इस सोल जर्नी में सोल की जो भी उनकी क्लिनजिंग हो रही है, स्पीड अप हो रही है उनकी जर्नी बहुत जल्दी जल्दी, इसलिए वो समझ नहीं पा रहे हैं कि हो क्या रहा है मेरे साथ, ठीक है। और इसीलिए वो कन्फ्यूज़न में, इसलिए आपको कुछ बता नहीं पा रहे हैं, ठीक है। डेथ यानी कि ट्रांस, एक स्पिरिचुअल जर्नी में उन्होंने कदम रख लिया है, नेगेटिव फेज उनका ख़त्म हो चुका है। लवर्स बिल्कुल इस कनेक्शन में आ, आपके डीएम हो सकते हैं, आ, एक पॉजिटिव फॉर्म में वो आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि उनको इस कनेक्शन के बारे में पता चल चुका है कि ये बहुत ही प्योर कनेक्शन है, बहुत ही सेक्रेड कनेक्शन है, बहुत ही सेक्रेड जर्नी में हूँ मैं। तो यहाँ पर ये एनर्जी है, ठीक है। आपके पर्सन को इस फुल मून पर आप बहुत क्लैरिटी मिलने वाली गाइस, बहुत जल्दी।
और इसमें आपको, आपके पर्सन विक्ट्री चाहते हैं, बिल्कुल वो विक्ट्री मिलेगी। एक सेकेंड, हम्म, इस थर्ड पार्टी से भी कुछ ना कुछ तो होने वाला है। अच्छा, इनसे भी देख लेती हूँ क्या आता है। बिल्कुल आपके पर्सन आपकी तरफ को इस फुल मून पर एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं मुझे। बहुत प्योर एनर्जी में है, शांत है, किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में है, आपके लिए बहुत शांत होकर सोच रहे हैं। काफ़ी थर्ड पार्टी यहाँ पर, थर्ड पार्टी यहाँ से निकलेगी गाइज, थर्ड पार्टी यहाँ से रिलीज़ होगी, क्योंकि आपके पर्सन जो है स्टेप बाय स्टेप कदम उठा रहे हैं उस थर्ड पार्टी के लिए। एकदम से उठाएंगे तो वो परेशान कर सकती है, तो बिल्कुल स्लो है लेकिन बहुत सूझबूझ के साथ आगे बढ़ रहे हैं और इसमें उनको आपको कमिटमेंट देने के लिए रेडी हो जाएंगे इन फ्यूचर। ठीक है, यस, वो विश है उनकी और वो मैनिफेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं इस फुल मून पर, क्योंकि काफ़ी सालों से आपका वेट कर रहे हैं, ये वेट ख़त्म हो, होगा अब, हंड्रेड परसेंट वेट ख़त्म होगा, क्योंकि आपके लिए उन्होंने बहुत कुछ सोच रखा है। आपके लिए क्या गिफ्ट्स देने हैं, वो गिफ्ट्स उनके, उनका प्यार हो सकता है आपके लिए जो अनकंडीशनल है। और देखो the lovers, यहाँ पर भी the lovers आया है और इन कार्ड से भी the lovers आया गाइस, मैं क्या बोलूँ अब। और इसके नीचे है the fool की एनर्जी। एक नई शुरुआत आपके पार्ट, पर्सन के साथ होने जा रही है इस फुल मून पर। ये टावर मोमेंट बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, आपके बीच में जो भी परेशानियां थी, जो भी चीज़ें थी, ख़त्म हो रहा है। The fool ऐसे से गिर रहा है ये <laughs> और ये भी, ठीक है। तो ये जो है स्टार, यानी कि बिल्कुल आपके partner आपको एज अ स्टार अपनी लाइफ में, एक एज अ विश अपनी लाइफ में देखना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। उनको यूनिवर्स पर पूरा भरोसा है, डिवाइन पर पूरा भरोसा है कि आ, कुछ भी हो आप उनको मिलेंगे ही मिलेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। आपके बीच के ऑब्स्टिकल्स जो भी हैं, बीच में जो भी विघ्न बाधाएं आ रही हैं, वो सब हटेंगी हटेंगी, क्योंकि ये जो प्यार है उन पर, इस प्यार पर आपके पर्सन को ट्रस्ट है, फुल्ली ट्रस्ट हो चुका है, क्योंकि आपका जो वेट कर रहे थे वो वेट ख़त्म हो रहा है। कमिटमेंट आपको देंगे। स्लो जो चल रही थी वो बिल्कुल बहुत जल्दी स्पीड अप हो रही है आपके पर्सन की जर्नी, क्योंकि आपके पर्सन एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, आपके पर्सन क्या अभी फीलिंग है उनकी करंट, देख लेती हूँ। You respect everything I like, तो बहुत अच्छी है आपके लिए। क्या सोच रहे हैं? You make me a better person, आप बहुत एजुकेट करते हो इनडायरेक्ट वे में, टेलीपैथिकली वो एजुकेट होते रहते हैं आपसे। You make me feel that I am worth something, wow कितनी अच्छी है उनकी आ, सोच आपके लिए। You are dedicated in our relationship, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, कोई शक ही नहीं है इसमें तो। You are wise and witty, बिल्कुल आपके लिए बोल रहे हैं वो। You always give me a shoulder to cry on, उनको आपका कंधा चाहिए और वो आपके पास आना चाहते हैं, क्योंकि आप जैसा कोई है ही नहीं इस दुनिया में उनकी, उनकी लाइफ में जब जब से आप आए हैं। You trust me, बिल्कुल you can read my mind, you always wish for my success. बिल्कुल उनकी सक्सेस में आपका हाथ है और आप प्रे करते हो, आप जो भी करते हो उनको पता है क्या है, आप कैसे हो, अनकंडीशनली आप उनके लिए आ, सब कुछ आप निछावर करने को तैयार रहते हो। वो जानते हैं, जान गए हैं, आप ही उनकी स्ट्रेंथ हो, वो जान गए हैं। ये कार्ड आए हैं बिल्कुल आप जैसा उनकी लाइफ में कोई है ही नहीं, गार्डियन एंजल्स उनके जो है हेल्प कर रहे हैं। गाइस पावर, आप दोनों एक दूसरे की पावर हो, ठीक है, तो वो पावर, वो स्ट्रेंथ अपने अंदर फील कर रहे हैं। गार्डियन एंजल्स उनके, उनको एजुकेट कर रहे हैं। स्ट्रेंथ बोला और देखो कंफर्मेशन है ये गाइस, ये रीडिंग जो देखना, अंडरलाइन कर लो इस चीज़ को, बिल्कुल ये एनर्जीज आने वाली हैं आपकी लाइफ में। यस, ये स्ट्रेंथ आपके और आपके partner के बीच आएगी क्योंकि आपने दोनों ने स्ट्रेंथ रखी हुई है। ट्रुथ को आप समझते हो, सच्चाई क्या है इस रिश्ते की, इस कनेक्शन की, आपके पर्सन को समझ आ रहा है, ठीक है। नेचर, बिल्कुल प्रकृति जो भी है हीलिंग मिल रही है उनको क्योंकि वो बैलेंस में आ रहे हैं, योगा कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं। होप उनकी बढ़ गई है इस कनेक्शन को लेकर, जो वो बिल्कुल होपलेस हो गए थे, ग्रैटिट्यूड में आ गए हैं। गाइज अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है। सन फ्लावर इतने सारे हैं, ये सन अबंडेंस या द सन का कार्ड है ये ये सन आपकी लाइफ में निकल रहा है क्योंकि अवेकनिंग बिल्कुल आपके पर्सन की इंट्यूशन भी बहुत तेज़ हो रही है, बहुत एक इनर चाइल्ड उनका बहुत ब्यूटीफुल सा हो गया है जो उन्होंने दबा दिया था, ठीक है। और अवेकनिंग बिल्कुल उनकी अवेकनिंग चल रही है, स्टार्ट हो चुकी थी और डेथ का कार्ड आया है, सारी नेगेटिव फेजेस जो भी हैं उनके दूर हो चुके हैं, वैनिश हो चुके हैं और एक स्पिरिचुअलिटी, एक सूरज की तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं, एक पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, एक अच्छे फॉर्म में, तो बहुत ही अच्छी एनर्जी है, ठीक है। ग्रैटिट्यूड में है वो, बहुत ईश्वर को धन्यवाद करें कि आपने ये जर्नी मुझे दी है, आपने मुझे बता दिया कि ये पर्सन मेरा है और ये जर्नी ये है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है उनका। You coming, your coming, sorry क्या बोल रही हूँ, your commitment is being tested because क्योंकि ये जर्नी जो आपको दी होती है इसमें आपका टेस्ट होता ही होता है और ये ऑलरेडी टेस्ट, ये डिवाइनली, डिवाइनली गाइडेड जर्नी होती है, इसमें टेस्ट और ट्रिगर्स आते ही आते हैं। तो यूनिवर्स के थ्रू ये जो है आ, हमेशा आपकी जर्नी को इस यहाँ पर टेस्ट लेना है, आप पास हुए हैं या नहीं, यहाँ पर टेस्ट लेना है, यहाँ पर आप पास हुए हैं या नहीं, ये जर्नी ऐसे होती है। तो ये ऑलरेडी आपके जो कमिटमेंट होता है वो क्या होता है? Already being tested okay time to give rather than take और इस फुल मून पर आपको सोल पर्पस करना है, ना कि किसी से लेना है। देने के लिए आप आए हैं तो खुशी किसी को सोल पर्पस क्या होता है? किसी की आंखों में खुशी, दिल में खुशी भर दो, चेहरे पर एक स्माइल ला दो और उनको सपोर्ट कर दो, मॉरली सपोर्ट कर दो, पैसे से सपोर्ट कर दो, कैसे भी सपोर्ट कर दो, वो आपका सोल पर्पस होता है। एडजस्टमेंट आर रिक्वायर्ड, बिल्कुल आपको ही एडजस्ट करना है, नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी में जाना है। What do you need to release, और जो भी रिलीज़ करना है और जो भी पास्ट में आपने होल्ड कर रखा है उसको रिलीज़ करो, मेन चीज़ ये है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी, बाय बाय।